नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करने वाले हैं कक्षा छः के अंतर्गत हिंदी भाषा के अंतर्गत आने वाले अध्याय दस की। अध्याय दस जिसका शीर्षक है झांसी की रानी। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमें आज के इस अध्याय में झांसी की रानी रानी लक्ष्मीबाई के बारे में क्या जानने को मिलता है, ठीक है ना? तो चलिए शुरू करते हैं और देखिए, मैं एक एक पंक्तियों को पढ़ूंगा और आपको उनका अर्थ बताऊंगा, बीच-बीच में कुछ शब्दार्थ भी बताऊंगा। तो बहुत ध्यान से सुनना, एक कॉपी और पेन अपने साथ में आपने रख लिया होगा ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले क्या लिखा है, सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी। अब यहाँ पर ये जो भ्रुकुटी शब्द आया है ना, इसका मतलब होता है गुस्सा यानी क्रोध। तो भ्रुकुटी तानी थी मतलब कि गुस्सा किया था, है ना, गुस्सा कर रहे थे। कौन? जिनके सिंहासन हिल गए, है ना, राजवंश ने भ्रुकुटी तानी थी। बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। मैं आपको बता दूं ना कि जो झांसी की रानी वाला जो समय था, इस समय कौन विदेशी यानी अंग्रेज़ी लोग हमारे यहाँ आ गए थे और हमें अपना गुलाम बना रहे थे, है ना। तो झांसी की रानी जो है, रानी लक्ष्मीबाई, इन्होंने उनके सामने अपना सर नहीं झुकाया, बल्कि बहुत ही हिम्मत के साथ में उनसे लड़ी, है ना। तो इन्हीं के ऊपर ये कहानी है, ध्यान से सुनिएगा एक एक बात, बहुत ही मज़ा मज़ा आएगा और बहुत ही जोश से भरी हुई ये सारी पंक्तियां हैं। तो क्या लिखा है, सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी और बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी। गुमी हुई का मतलब होता है जो खो गई थी, है ना, कहीं खो गई थी, भुला दी गई थी, ऐसी आज़ादी, ऐसी स्वतंत्रता की कीमत वापस से सबने पहचान ली थी। क्या होता है ना, जब बहुत अंधकार हो, सब तरफ अंधियारा हो और कोई एक दीपक अगर उस समय जल जाता है ना, तो एक उम्मीद की किरण मिल जाती है कि बस ये दीपक जल गया है, अब हम और दीपक को जला देंगे और देख लेना ये अंधकार को हम समाप्त कर देंगे। बिल्कुल वैसा ही हुआ था उस समय भी। आगे क्या लिखा है, गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। और फिरंगी का मतलब क्या होता है? फिरंगी का मतलब होता है अंग्रेज़ी लोग, है ना, विदेशी लोग जो हमारे यहाँ उस समय आए हुए थे। तो उनको दूर भगाने के लिए सबने क्या कर लिया था, मन में ठान लिया था कि इन्हें हम वापस इनकी जगह भेज देंगे, खदेड़ देंगे। आगे क्या लिखा है, सुनिए। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी। और सन उन्नीस सौ सत्तावन में जो तल उन्नीस सौ सत्तावन कह रहा हूँ, सॉरी, अट्ठारह सौ सत्तावन में, है ना, अट्ठारह सौ सत्तावन की बात है कि जो तलवार उस समय चमकी थी ना, वो कैसी थी? पुरानी थी, है ना। और उसके बाद में आगे क्या लिखा है? बुंदेले हरबोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। क्या सुनी थी? कि खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ पे क्या लिखा है। चमक उठी सन सत्तावन में, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, अट्ठारह सौ सत्तावन की बात हो रही है साथियों। तब ये झांसी की रानी के विषय में लिखा हुआ है कि वह तलवार पुरानी थी और बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बुंदेले हर बोलो यहाँ पे जो आया है, है ना, तो इसका क्या मतलब है? तो देखिए मैं आपको बताता हूँ। हर बोले का मतलब हो गया यहाँ पे कि हर इंसान उस समय जो था ना वो यही कह रहा था, बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, कि सभी के मुंह से हमने कहानी सुनी है क्या कि खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। आगे की पंक्तियों में देखिए क्या लिखा है। कानपुर के नाना की, एक मिनट मैं हाईलाइटर यूज़ करता हूँ। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी। कानपुर के एक नाना हैं, उनकी मुँह बोली बहन कौन है? छबीली, है ना। क्या कहा गया है यहाँ पे? छबीली थी। लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। और नाम क्या था? लक्ष्मीबाई। और पिता की वह जो संतान है कैसी थी? अकेली थी। फिर आगे क्या लिखा है सुनिए उनके बारे में। नाना के संग पढ़ती थी वह, नाना के संग खेली थी, यानी पढ़ाई भी वो नाना के साथ ही करती थी। यानी पूरा जो समय, जो उनका जो पूरा समय व्यतीत होता था दिन से लेकर रात तक, वो सब किसके साथ व्यतीत होता था? अपने नाना के संग व्यतीत होता था, है ना। आगे लिखा है, बर्छी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी। और वह किसके साथ खेलती थी? बर्छी ढाल कृपाण उसकी सहेली थी। कृपाण का मतलब होता है यहाँ पे तलवार, ठीक है ना। कृपाण का मतलब है तलवार। फिर आगे लिखा है, वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद ज़बानी थी। और रानी लक्ष्मीबाई जो हैं, जिन्हें हम झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के नाम से जानते हैं, उनको वीर शिवाजी की जो गाथाएं थी ना, मुँह ज़ुबानी याद थी। मुँह ज़ुबानी याद का मतलब समझते हैं ना आप, जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि दस का पहाड़ा बोलिए, तो आप अभी जो फटाफट बोल देंगे ना, उसको कहते हैं मुँह ज़ुबानी याद होना, कि आपने पूछा और हमने ऐसा एक झटके में बता दिया। आगे फिर वही लाइन है, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी कि खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। आगे क्या लिखा है, लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार, है ना। अब देखिए लक्ष्मी भी थी, लक्ष्मी तो बाई तो नाम ही था, या फिर वह दुर्गा थी, स्वयं वीरता की अवतार थी, है ना, यानी बहुत वीर थी। और आगे लिखा है, देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार। और मराठों को देख के बड़ा हर्ष होता, बड़ी प्रसन्नता होती जब वह अपनी तलवार से वार करती थी। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार। उस समय वो खूब शिकार करती थी। नकली युद्ध और व्यूह की रचना, ये सब जीवन उनका उस समय बना हुआ था। आगे है सैन्य घेरना, दुर्ग तोड़ना, ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। और जो उनके सबसे मन पसंदीदार खेल थे ना, वो यही थे। कौन कौन से? दुर्ग तोड़ना यानी भवनों को तोड़ना, किलों को तोड़ना। व्यूह रचना का मतलब होता है, समझ लीजिए कि अलग अलग तरह से मोर्चों को बनाना, उनका निर्माण करना वगैरह वगैरह। आगे लिखा है महाराष्ट्र कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी, है ना। और महाराष्ट्र में कुल देवी जो थी उनकी वो कौन थी? आराध्य भवानी। महाराष्ट्र को उन्होंने अपनी कुलदेवी माना था, है ना। और आराध्य देवी भवानी ही थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। फिर आगे लिखा है हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, है ना। और पूरी वीरता और वैभव के साथ में जो है सगाई कहाँ हुई? झांसी में हुई। ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में। और उसके बाद उनका ब्याह हो गया यानी विवाह हो गया और वो झांसी में रानी बन के आ गई। राजमहल में बजी बधाई खुशियाँ छाई झांसी में, सुभट बुंदेलों की विरुदावली सी वह आई झांसी में, है ना। और इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो शब्द लिखा हुआ है ना, क्या, सुमट, तो इसका मतलब होता है आप समझिए कि जो सबसे सर्वश्रेष्ठ वीर होते हैं ना, उनको कहा गया है। और विरुद्धावली का मतलब, विरुद्धावली का मतलब होता है उनकी तारीफ़ों की कहानियाँ, प्रशंसा की कहानी समझ लीजिए, ठीक है। फिर आगे क्या लिखा है, चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव से मिली भवानी थी, है ना। और यहाँ पर अलग अलग उदाहरणों से बताया जा रहा है कि कैसे वह अपने पति, अपने राजा से मिली, है ना। जैसे शिव से भवानी मिली थी, चित्रा ने अर्जुन को पाया था। फिर आगे लिखा है कि बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। आगे लिखा है उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में उजियाली छाई, है ना। उदित हुआ सौभाग्य और मुदित महलों में उजियाली छाई। उदित का मतलब होता है जागना, है ना। तो जागा, कौन जागा? सौभाग्य जाग गया। और मुदित महलों में क्या छा गई? उजियाली छा गई। तो मुदित का मतलब क्या था कि जो खुश थे, हर्षित थे, प्रसन्न थे, ऐसे महलों में उजियाली छा गई। किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। लेकिन काल गति यानी आप समझ लीजिए कि जो मौत का समय होता है ना, उसे कहते हैं कालगति, है ना, कि मृत्यु की जो चाल थी, जो मौत का समय था, वह चुपके चुपके यानी धीरे धीरे काली घटाओं को घेर लेके आया, यानी मुसीबतें आई, है ना, समस्याएं आई, परेशानियां आने वाली थी। आगे लिखा है, तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़िया कब भाई। और अब रानी लक्ष्मीबाई के बारे में लिखा है कि भाई वो तो अब आपने देखा ना कि उनका बचपन कैसे बीता था, किन किन चीज़ों से वो खेलती थी, तलवारों से खेलती थी, है ना, व्यूह रचना करती थी नकली युद्ध में, तो उनको चूड़ियाँ तो पसंद नहीं थी अपने हाथों में, है ना। रानी विधवा हुई हाय, विधि को भी नहीं दया आई। और रानी जो थी वो विधवा हो गई, यानी उनके जो पति थे, जो राजा थे, उनको मार दिया गया और वो विधवा हो गई, और विधि यानी जो किस्मत थी, नियति थी, उसको भी दया नहीं आई। फिर आगे लिखा है, निसंतान मरे राजा जी, रानी शोक समानी थी। और बिना अपनी संतान को देखे राजा जो है वो स्वर्ग से धार गए थे और रानी दुख में डूब गई थी। फिर आगे वही लाइन है कि बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। अब देखिए आगे क्या लिखा है, है ना, पढ़ता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आगे लिखा है कि बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्षाया। अभी डलहौजी वही विदेशी अंग्रेजी शासक है ना, खुश हो गया कि भाई अब तो राजा जो है वो समाप्त हो गया यहाँ का। फिर राज्य हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया और उसने सोचा क्यों ना इस राज्य को हड़प कर लिया जाए। फौरन फौजे भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया। और दुर्ग यानी किले पर पे अपनी फौजें भेजी, अपने सैनिक भेजे और अपना झंडा जो है वह फहराया। लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य झांसी आया। और जो राजा के स्वर्ग से धारने के बाद राज्य लावारिस हो गया था, उसका वारिस खुद को बता करके जो ब्रिटिश राज्य था ये कहाँ पे आ गया, झांसी आया। फिर आगे देखिए क्या लिखा है, है ना, अश्रुपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई बिरानी थी। और आँखों में आंसू भर करके लक्ष्मीबाई जो थी उस समय जो दुख में डूबी हुई थी अपने पति की मृत्यु के, उसने देखा कि झांसी पूरी तरह से वीरान हो गई थी, अब कोई बचा नहीं था जो उसकी उसको थाम सके, है ना। विदेशी लोगों ने आ, उस पर अपना हक जता दिया था। फिर वही लाइन है कि बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। आगे लिखा है, अनुनय विनय नहीं सुनता है विकट फिरंगी की माया, व्यापारी बन दया चाहता था जब यह भारत आया, है ना। फिर आगे यही है, इसका मतलब जो लिखा है इसका मतलब यही है कि अनुनय विनय नहीं सुनता है विकट फिरंगी की माया, यानी ये जो फिरंगी लोग थे, जो विदेशी लोग थे ना, इन लोगों ने कैसी चाल चली, सोचो इसको जो है कोई समझ उस समय नहीं पाया। व्यापारी बनकर दया चाहता था कि लोगों से अपने भारत में जो उस समय राजा महाराजा थे उनसे एक, एक तरह से भीख मांगी थी कि हमें जगह दे दीजिए, व्यापार करना है वगैरह वगैरह। फिर आगे है, डलहौजी ने पैर पसारे, अब तो पलट गई काया, राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। और उसके बाद में डलहौजी ने क्या किया, अपने पैर फसारे पसारे मतलब अपना राज्य विस्तार करना शुरू किया, काया को पलट दिया और जो राजा नवाब थे उनको भी उसने अपने पैरों तले ठुकरा दिया। आगे लिखा, रानी दासी बनी, बनी यह दासी अब महारानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। आगे लिखो, देखो क्या लिखा है, छिनी राजधानी दिल्ली की, लिया लखनऊ बातों बात, कैद पेशवा था बिठूर में, हुआ नागपुर का भी घात, उदयपुर तंजौर सतारा कर्नाटक की कौन बिसात, जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था वज्र निपात, है ना। यानी क्या मतलब है इसका, इसका मतलब यही है कि आक्रमण हुआ था, है ना, कहाँ कहाँ पे पेशवा था कैद, बिठूर में, नागपुर की भी घात लग गई थी, और ये जो कुछ नाम दिए हैं उदयपुर, तंजौर, सतारा, कर्नाटक, इसकी भी कोई औकात नहीं थी, और सिंध पंजाब ब्रह्म पर भी वज्र निपात हुआ था, यानी करारी चोट लगी थी समझिए, ठीक है। फिर आगे क्या लिखा है, बंगाले मद्रास आदि की भी तो यही कहानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। और इसमें यही बताया है कि जो बंगाले थे, मद्रासी लोग थे, उन सब की भी यही कहानी थी उस समय, है ना। आगे देखिए क्या लिखा है, रानी रोई रानी वासों में, बेगम गम से थी बेजार, उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ते के बाजार, सरे आम नीलाम छापते थे अंग्रेजों के अखबार, नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के लो नौ लखार। और उस समय की स्थिति देखिए कितनी गंभीर स्थिति थी। हमें बताया जा रहा है कि रानी जो है वो रानीवासों में रोया करती थी और बेगमें जो थी वो गम से बेजार थी, सबको दुख मिला था गहन, है ना, सब तरफ यही कहानी चल रही थी जैसा कि रानी लक्ष्मीबाई के साथ हुआ था। सारे गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ता के उनके बाज़ारों में कि भैया अब सब कपड़े बिक रहे हैं, और सरे आम नीलाम छापते थे कौन, अंग्रेज़ों के अखबार की, ये सब बिकाऊ है। अब एक बार उन्होंने कब्जा कर लिया महल में तो सारी चीज़ें बेच रहे थे, और नागपुर के जेवर ले लो ऐसा कहते थे, और कहते थे लखनऊ के ले लो क्या नौ लखे हार। फिर आगे सुनिए, यों पर्दे की इज्जत परदेशी के हाथ बिकानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। और इस तरह से जो इज्जत थी पर्दे की वो कैसी थी, इज्जत पर देशी के हाथ बिक रही थी, है ना।
और बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी कि खूब लड़ी मर्दानी, वह तो झांसी वाली रानी थी। अब देखिए आगे क्या होता है। कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान। जो कुटियाँ थी उस समय उनमें बहुत दुख था, विषम वेदनाएं थी। विषम वेदना का मतलब यहाँ पर है किस बात से कि भैया बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें थी, दुख था, है ना, कठिन जीवन था। और उसके बाद में आगे लिखा है महलों में आहत अपमान। महलों की बात करें तो वहाँ पर अपमान हो रहा था सभी लोगों का जो महलों में रह रहे थे, है ना। वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान, और जो वीर सैनिक थे उनके मन में क्या था, जो उनके पूर्वज थे उनका अभिमान था। नाना धुंधुपंत पेशवा जुटा रहा था सब सामान, बहिन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। और अब देखिए कहानी ने कैसा मोड़ पकड़ा कि यहाँ पे बताया है कि नाना पेशवा जो हैं उन्होंने क्या किया, वो क्या जुटा रहे थे, वो यही जुटा रहे थे क्या, आ, सब सामान युद्ध के लिए। और बहन छबीली यानी यही रानी लक्ष्मीबाई ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। हुआ यज्ञ प्रारंभ, उन्हें तो सोई ज्योति जगानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, और खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। महलों ने दी आग, झोपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई थी। और महलों ने क्या दी, आग दी, झोपड़ी ने क्या सुलगाई, ज्वाला सुलगाई। और ये जो स्वतंत्रता और आज़ादी की चिंगारी थी ये तो अंतरतम से आई थी, यानी भीतर मन से, हृदय से, दिल से आई थी। आगे लिखा है झांसी चेती, चेती का मतलब जाग गई, है ना। दिल्ली चेती, दिल्ली जागी, लखनऊ लपटे छाई थी, मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी, जबलपुर कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी, और बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। आगे देखिए क्या लिखा है, इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम, नाना धुंधुपूत धुंधुपंत तातिया चतुर आजिला अजीमुल्ला सरनाम, अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक सैनिक अभिराम, भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। और इस स्वतंत्रता के महायज्ञ में कई सारे वीर आए थे, है ना। कौन कौन? नाना धुंधुपंत, तातिया चतुर अजीमुल्ला सरनाम, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह, सैनिक अभिराम। और भारत के इतिहास गगन में इन सब के नाम कैसे रहेंगे? अमर रहेंगे, जो अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए आगे आए थे, है ना। लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वॉकर आ पहुंचा आगे बड़े जवानों में, रानी ने तलवार खींच ली हुआ द्वंद्व आसमानों में। और अब देखिए युद्ध का वर्णन है कि झांसी के मैदानों में इन सब की गाथाओं को हम ले चलते हैं, जहां कौन खड़ी है मर्द बन करके सभी मर्दों के बीच, झांसी की रानी, रानी लक्ष्मी बाई। और लेफ्टिनेंट वॉकर आ जाता है जवानों में, है ना, विदेशियों में, और रानी ने तलवार खींच ली और फिर द्वंद्व होता है कहाँ पर, आसमानों में। जख्मी होकर वॉकर भागा, उसे अजब हैरानी थी। हैरानी क्यों नहीं होगी, उसने कभी सोचा भी नहीं होगा कि कोई रानी के हाथों ऐसी हार का सामना करना पड़ेगा, है ना। कोई इतना भी, कोई रानी इतनी भी मजबूत हो सकती है, इतनी भी हिम्मती हो सकती है। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी बड़ी कालपी आई, कर सौ मील निरंतर पार, घोड़ा थक कर गिरा भूमि पर, गया स्वर्ग तत्काल सिधार। और रानी जो है वो बिल्कुल आप समझिए कि आगे बढ़ती ही रही, है ना, बिना समय को देखे सौ मील लगातार चली और उसके बाद घोड़ा थक कर गिर गया और उसके बाद में वह घोड़ा जो है वह मर गया, सीधे स्वर्ग सिधार गया। आगे लिखा है, यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार। फिर यमुना तट पर युद्ध हुआ और अंग्रेज लोगों ने रानी से हार खाई। विजयी रानी आगे चल दी, किया ग्वालियर पर अधिकार। और जीतती हुई रानी आगे बढ़ गई और कहाँ पे अधिकार कर लिया, ग्वालियर पर। अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी। और अंग्रेजों के जो मित्र थे सिंधिया, उन्होंने क्या छोड़ दी थी, राजधानी छोड़ दी थी। और लिखा है कि बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिर आई थी, अब के जनरल स्मिथ सन्मुख था, उसने मुंह की खाई थी। विजय मिली, फिर अंग्रेजों ने फिर से सेना घेर के आ गई सामने लड़ने के लिए, है ना। तम कहाँ मार रहे थे वो लोग। इसके बाद अब की बार जनरल स्मिथ आया, लेकिन उसने भी फिर मुंह की खाई। काना और मंदरा सखियां रानी के संग आई थी, युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी। और काना और मंदरा जो उनकी सहेली थी वो आई और उन्होंने क्या किया, इस बार फिर भारी मार मचाई थी। आगे देखिए क्या लिखा है, आगे लिखा है कि पर पीछे ह्यूरोज आ गया, हाय घिरी अब रानी थी। और पीछे से फिर एक और अंग्रेज शासक आ गया और अब रानी घिर गई, है ना। अब देखिए आगे क्या होता है। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी और खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार। इसके बावजूद जब रानी को घेर लिया तो रानी ने मार काट मचाई और सैन्य के पार चली गई। किंतु सामने नाला आया था, यह संकट विषम अपार। घोड़ा अड़ा, नया घोड़ा था, इतने में आ गए सवार। रानी एक शत्रु बहु तेरे होने लगे वार पर वार। रानी अकेली पड़ गई, सामने नाला आ गया था, घोड़ा पार नहीं कर पा रहा था, नया घोड़ा था, और इतने में कई सारे सवार आ गए और रानी पे वार पर वार करने लगे। घायल होकर गिरी सिंहनी, यानी शेरनी अब घायल होकर गिरी, उसे वीर गति पानी थी। और ये उस समय आ गया था जब झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को वीर गति प्राप्त करनी थी।
बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी गई सिधार चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी, मिला तेज से तेज तेज की वह सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र कुल तेईस की थी, मनुज नहीं अवतारी थी, हमको जीवित करने आई बन स्वतंत्रता नारी थी। और अब जो है ये बताया जा रहा है कि रानी जो है भले ही स्वर्ग सितार गई, अब जो चिता है उनकी दिव्य सवारी हो गई, तेज से तेज मिल गया, ज्वाला से ज्वाला मिली, और तेज की वह सच्ची अधिकारी भी थी। और उम्र कितनी थी? तेईस साल, कुल तेईस साल की थी। मनुष्य नहीं थी, अवतारी थी जो हमको जीवित करने आई थी। और क्या बन के आई थी? स्वतंत्रता की नारी। दिखा गई पथ, सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी, और बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। जाओ रानी याद रखेंगे हम कृतज्ञ भारतवासी, या तेरा बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। होवे चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे फांसी, हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। और आगे यही लिखा है कि जाओ रानी हम याद रखेंगे, हम जो कृतज्ञ भारतवासी हैं आपके लिए है ना, कृतज्ञ हैं हम लोग, और यह तेरा बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। और होए चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे फांसी, भले ही इतिहास चुप हो जाए या सच्चाई को फांसी क्यों न लग जाए, हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। और चाहे जीत की खुशी में झांसी से मतलब गोले जो हैं वो झांसी को मिटा दे, तेरा स्मारक तू ही होगी, तू खुद अमिट निशानी थी, और तुम्हारा जो स्मारक है वो तुम ही होगी, तुम क्योंकि कैसी निशानी हो, अमिट हो, जिसे कोई मिटा नहीं सकता। और लिखा है कि बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कविता समझ में आई होगी, शब्दार्थ पूरे आपको समझ में आ गए होंगे, है ना। बहुत ही अच्छी कविता है। लिखी किसने है? सुभद्रा कुमारी चौहान ने। मुकुल नामक उनकी जो रचना संग्रह है उससे लिया गया है। और अब जो है हम आगे बढ़ते हैं और प्रश्न अभ्यास पर आते हैं। आप तो जानते हैं कोई कविता या पाठ को जब हम पढ़ते हैं तो सबसे इंटरेस्टिंग पोर्शन होता है कौन सा? प्रश्न अभ्यास वाला, क्योंकि इसमें हमें पता चलता है कि जो हमने पढ़ा, जो हमने समझा, जो हमने जाना, क्या हम उसके उत्तर दे पा रहे हैं या नहीं, है ना। तो मज़ा आएगा। कविता से कुछ प्रश्न हमारे सामने हैं। सबसे पहला प्रश्न है, किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। अब इससे संबंधित दो प्रश्न हैं। क नंबर पे है, इस पंक्ति में किस घटना की ओर संकेत है, और दूसरा है काली घटा गिरने की बात क्यों कही गई है। तो एक एक करके उत्तर देते हैं। सबसे पहला जो प्रश्न है कि इस पंक्ति में किस घटना की ओर संकेत है, तो मैं आपको बता दूं कि लक्ष्मीबाई के जो पति थे उनकी मृत्यु की ओर इस पंक्ति में संकेत है कि अब जो है उनकी मौत होने वाली थी। हमने कविता में देखा था, है ना, वह विधवा हो गई थी। हाँ, एक और चीज़ है, इनके पति का नाम था गंगाधर राव, आप याद रखेंगे, ठीक है। क्या नाम था? गंगाधर राव, है ना। इसके बाद में जो दूसरी पंक्ति है कि काली घटा घिरने की बात क्यों कही गई है ना। तो देखिए, जब गंगाधर राव की मृत्यु हो जाती है ना, जब वो स्वर्ग से धार जाते हैं, तो उसके बाद क्या होता है कि जो झांसी की रानी है, इनके ऊपर दुख आ जाता है, है ना। ये बहुत ही अश्रुपूरित, मतलब उसमें आँखों में आंसू लिए गम में रहती है, है कि नहीं, कि अभी विवाह हुआ था और अभी उनको विधवा होना पड़ा। और एक विपत्ति के आने की यहाँ पे बात कही गई है कि अंग्रेज जो थे, हमने देखा था डलहौजी कैसे अधिकार जमाने आ गया था, है ना। तो अब जो है ना, रानी के जीवन से उजाला ख़त्म हो गया था और दुखों का अंधकार आ गया था, इसलिए यहाँ पर ऐसी बात कही गई है काली घटा घिरने की, ठीक है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक दो है कि कविता की दूसरी पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहकर और उसमें नई जवानी आने की बात कहकर सुभद्रा कुमारी चौहान हमें क्या बताना चाहती हैं, है ना। तो देखिए, भारत को बूढ़ा कहकर और नई जवानी आने की बात कहकर, ये हमसे पूछा गया है। तो मैं आपको बता दूं कि भारत को कोई बूढ़ा उस समय क्यों कहेगा, क्योंकि उस समय भारत एक बूढ़े के समान था। एक बूढ़ा व्यक्ति कैसा होता है ना, जिसमें जोश नहीं होता, जोश की कमी होती है, बहुत ही कमज़ोर होता है, वैसी ही वैसा ही हमारा भारत उस समय, हमारे भारत की स्थिति हो गई थी। लंबे समय से आप कहेंगे कि अंग्रेज़ों की गुलामी कर रहा था और करते करते कमज़ोर हो गया था, है ना। और नई जवाई जवानी आने की जो बात है वो इसलिए कही है सुभद्रा कुमारी चौहान ने क्योंकि वो हमें बताना चाहती हैं कि अब जो हम जो आज़ादी हमने खो दी थी उसको देश में वापस पाने के लिए नया जोश उत्पन्न हो गया था झांसी की रानी के रूप में, है ना। तो इसीलिए उन्होंने जो जो हमारा बूढ़ा भारत था उसमें नई उमंग आ गई थी, उत्साह आ गया था, जोश आ गया था, एक उम्मीद जाग गई थी, उसका संचार होने लगा था, इन सब का एक शक्ति आ गई थी। इसी वजह से जो है आज़ादी पाने के लिए ऐसा हुआ था और इसीलिए यहाँ पे कहा गया है नई जवाई जवानी आने की बात, है ना। तो ये आप अपने उत्तर में व्यवस्थित ढंग से लिखिएगा, ठीक है। मैं आपको बस एक आइडिया दे रहा हूँ, मैं चाहता भी नहीं हूँ कि मैं आपको एक सटीक उत्तर लिख के दे दूँ, क्योंकि वह तो फिर चीटिंग करना हो जाएगा, है ना। आ, मेरा उद्देश्य यही है कि हम आपको इस तरह से समझाएं, हमारा उद्देश्य यह है कि आप अपनी समझ से अपने उत्तर बना सके, है ना, ठीक है। अब प्रश्न क्रमांक तीन पर आते हैं। क्या लिखा है कि झांसी की रानी के जीवन की कहानी अपने शब्दों में लिखो और ये भी बताओ कि उनका बचपन तुम्हारे बचपन से कैसे अलग था। तो इसका उत्तर आप ही को देना है और आप जानते हैं कि आपके बचपन में आप क्या करते हैं और झांसी की रानी के बचपन में उन्होंने क्या-क्या किया, वो सब मैंने आपको कविता में समझाया था, है ना, ठीक है। कानपुर के जो नाना थे उनकी वह मुंह बोली बहन थी, ये मैंने आपको बताया था, है ना। और क्या-क्या खेल खेलती थी, कैसे कैसे उनका बचपन जीत बीता, उन्हें कौन-कौन सी चीज़ें याद थी, हमने मैंने आपको बताया था ना कि वीर शिवाजी के बारे में उनको मुँह ज़ुबानी याद थी, उनकी पूरी गाथा। तो ये सब चीज़ें आपको जो है इसमें बताना है। फिर प्रश्न क्रमांक चार है, वीर महिला की इस कहानी में कौन-कौन से पुरुषों के नाम आए हैं और इतिहास की कुछ अन्य वीर स्त्रियों की कहानियों को आप खोजिए, है ना। तो देखिए, इतिहास में और भी अन्य कई ऐसी जो है आप कह लीजिए कि अ, स्त्रियां हैं जिनको आपको खोजना है, है ना। इसके बाद में हमसे जो पूछा गया है, क्या पूछा गया है यहाँ पे कि वीर महिला की इस कहानी में कौन-कौन से पुरुषों के नाम आए। तो अभी हमने पढ़ा था, है ना, कौन-कौन से पुरुषों के नाम आए थे। आ, सबसे पहले तो नाना की मुँह भोली बहन थी, तो नाना साहब का नाम आया था, है ना। इसके बाद में आ, एक और इनका पूरा नाम हमने देखा था, धुंधु पंत था, है ना, आया था धुंधु पंत, नाना धुंधु पंत। आ, आ, पेशवा बाजीराव का नाम आया, अजीमुल्ला का नाम आया, कुंवर सिंह का नाम आया, लेफ्टिनेंट वॉकर का नाम आया, जनरल स्मिथ का नाम आया, तात्या टोपे का नाम आया, पेशवा बाजीराव का नाम आया, शिवाजी का नाम आया, सिंधिया, महाराज सिंधिया का नाम आया, है ना। तो आपको ये सब नाम याद रखने हैं। यूरोज का नाम भी आया था, आपको पता होगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अनुमान और कल्पना के अंतर्गत दिए गए कुछ प्रश्नों के उत्तर की। प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न है, कविता में किस दौर की बात है और कविता में, कविता से उस समय के माहौल के बारे में क्या पता चलता है, है ना। तो कविता में आ, हमने कविता में ही पढ़ा था कि सन सत्तावन पढ़ा था हमने, है ना। तो अट्ठारह सत्तावन की बात है, मैंने आपको शुरू में बताया था। और उस समय ये आज़ादी की लड़ाई की बात हो रही है, स्वतंत्रता संग्राम जब चालू हुआ था। और इस कविता में हमें ये पता चलता है, माहौल की बात पूछी हमसे प्रश्न में, कि उस समय हम गुलामी कर रहे थे अंग्रेज़ों की, है ना। और दिलों में जो है उस समय अचानक से क्या हुआ कि देश प्रेम जाग गया, आज़ादी की लहर दौड़ पड़ी, है ना। तो ऐसा माहौल था उस समय। फिर आगे लिखा है, सुभद्रा कुमारी चौहान लक्ष्मीबाई को मर्दानी क्यों कहती है। अब हमने कविता पढ़ ली है और हम इस प्रश्न का उत्तर ना दें ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि झांसी की रानी में वो तमाम गुण हैं जो एक किसी वीर मर्दों में होते होंगे, है ना। जैसे कि घुड़सवारी वो कर रही थी, तलवारबाजी उनको बहुत अच्छे से आती थी, निपुण थी तलवारबाजी में, व्यूह रचना करती थी, यानी युद्ध कौशल बहुत अच्छा था उनका, हिम्मती थी, साहसी थी, वीर थी, है ना, शक्ति थी उनमें बहुत। तो ये सारी चीज़ें जो हैं होने की वजह से उनको ऐसा शायद कहा है, मर्दानी कहा है। फिर आगे लिखा है खोजबीन के अंतर्गत बर्छी कृपाण, देखिए है ना क्या लिखा है, बर्छी कृपाण कटारी। उस ज़माने में हथियार थे, आजकल के हथियारों के नाम पता करो तो आजकल कौन-कौन से हथियार हैं, बंदूकें हैं, है ना, बम हैं, time bomb, atom bomb, hydrogen bomb, guns हैं बहुत सारी, ए के फोर्टी सेवन है, आ, शायद कोई ए के फिफ्टी सेवन भी होती होगी, I don't know, जानकारी नहीं मुझे इस बारे में ज़्यादा। ए के, ए के फिफ्टी सिक्स हैं, है ना, टैंक हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर आगे लिखा है, लक्ष्मीबाई के समय में ज़्यादा लड़कियां वीरांगना नहीं हुई क्योंकि लड़, लड़ना उनका काम नहीं माना जाता था। भारतीय सेनाओं में अब क्या स्थिति है पता करो, है ना। तो देखिए आज के समय की अगर बात करें तो सेना में भागीदारी है लड़कियों की, है ना, और हाँ, लेकिन अगर आप ऐसे बात करेंगे कि कंपेयर करेंगे, तुलना करेंगे पुरुषों के साथ में, तो फिर आपको संख्या कम दिखाई देंगी, है ना। और इसे बिल्कुल भी हम ऐसा नहीं कह सकते कि ये जो स्थिति है ये संतोषप्रद स्थिति है, इसमें अभी और आगे सुधार की ज़रूरत है, है ना। फिर भी लेकिन चूँकि हमसे पूछा गया है, उस समय की तुलना की बात की गई है, तो उस समय के हिसाब से बेहतर है, क्योंकि उस समय हमें इतने अनुपात में महिलाओं की संख्या देखने को नहीं मिलती थी सेना में जितनी की आज। फिर आगे क्या लिखा है देखो, नीचे लिखे वाक्यांशों यानी वाक्यों के हिस्सों को पढ़ो। क्या क्या लिखा है? झांसी की रानी, मिट्टी का घरौंदा, प्रेमचंद की कहानी, पेड़ की छाया, ढाक के तीन पात, नहाने का साबुन, मील का पत्थर, रेशमा के बच्चे, बनारस के आम। इसमें क्या लिखा है? का, के, की दो संज्ञाओं का संबंध बताते हैं, है ना। दो संज्ञाओं के बीच क्या बता रहे हैं? संबंध बता रहे हैं। संज्ञा क्या होती है आप जानते हैं। तो ऊपर दिए गए जो वाक्यों के अनुचयन में अलग जगह इन अलग अलग जगह इन तीनों का प्रयोग हुआ है, ना। ध्यान से पढ़ो और कक्षा में बताओ कि का, के और की का प्रयोग कहाँ और क्यों हो रहा है। तो ये तो आपको ही करना है, कक्षा वाली बात की गई है तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके बाद में ये दिया है प्रकाशन विभाग नई दिल्ली द्वारा प्रकाशित भारत की महान नारियाँ श्रृंखला की पुस्तकें हैं, ठीक है। तो अब ये तो छोटी सी जानकारी है इस चित्र को, लेकिन आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये भारत का नक्शा जो दिखाया गया है, है ना, तो ये अट्ठारह सौ सत्तावन स्वाधीनता संग्राम के जो केंद्र हैं उनके बारे में हमें यहाँ पर बताया है। कुछ नाम मैं पढ़ देता हूँ, जैसे इंदौर, झांसी, ग्वालियर, कानपुर, इटावा, भरतपुर, आगरा, मानिकपुर, लखनऊ, गोरखपुर, अलीगढ़, मथुरा, एटा, हाथरस, फतेहगढ़, शाहजहाँपुर, रुड़की, मेरठ, दिल्ली, पेशावर, है ना, नसीराबाद, फिर है संभलपुर, जबलपुर, फतेहपुर, बांदा, इलाहाबाद, देहरी, पटना, आरा, आजमगढ़, फैजाबाद, है ना, ढाका, हजारीबाग, रांची, बैरकपुर और चटगांव, तो ठीक है, कोल्हापुर, ये सब नाम मैंने आपके सामने पढ़ दिए हैं। एक और नाम है कटक। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी, अध्याय आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा, आपको अच्छे से समझ में आया होगा वीडियो देखने के बाद में। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को शेयर करेंगे अपने साथियों, सहपाठियों, मित्रों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी आपसे फिर जल्दी मुलाकात होगी अगले नए वीडियो में अगली नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।